स्टुरेंट डिस्कस कर रहे थे क्लास 12 में 5.4 एक्साइज का फर्स्ट कोशन लास्ट वीडियो में द्यू तो समय टेक्निकली प्रॉब्लम इतो इसको हम यहां पर कम्प्लीट करा रहे हैं तो यहां तक आपको करा चुके थे हैं तो-साइन एक्स वसुरु एक्सी इंप Sadhguru एफ को दियुक्षण का करें गैteen की पावर एक्सINA करtar आएंगे तो आए गा क्वास एक्स अपॉन साइने रमyin ज्सक्वधार कि सुलुशन ऊजिएंगा इसके बादыл देखते हैं कुश्णन नंबर सेगंड इस एई y equal e की power sine inverse x तो आपको पता e की power sine inverse x आ रहा है तो यह e की power x से हम इसको solve कर सकते है या फिर आभी से log लेगार सकते है ठीक है तो यह simple हो सकता है तो यहां लिखेंगे differentiate with respect to x e की power sine inverse x का e की power sine inverse x लेकिन यह x नहीं है यह sine inverse x है तो sine inverse x का gain तो इसका कराएंगे तो sine inverse x का हो जाएगा 1 upon under root of 1 minus x square e की power sine inverse x into 1 upon under root of 1 minus x square यह आपका dy by dx जाएगा ठीक है यह आपका question number second अगर इसका question number third देखते है नहीं करा देते है question number third यह है y equal e की power x की power 3 तो differentiate with respect to x इस पूरे time को हमने x बान करके करा तो y dy y dx एक्स इक्वल e की power x की power 3 आ गया बट x की power 3 का हम अगेन करेंगे तो यह जाएगा 3 x square यह आपका answer हो जाएगा ठीकेश्मेंट्स portion number four देखते है यह है y equal sign 10 inverse c की power minus x 10 inverse हमना लिखेंगे differentiate with respect to x dy by dx sine x का क्या होता है cause x but यह x था नहीं यह थापका 10 inverse e की power minus x उसका गेन करना पड़ेगा cause 10 inverse e की power minus x अब 10 inverse x मान करके करते हैं इसको तो तब 1 upon 1 plus x square but again यह यह क्या नहीं है x नहीं है e की power minus x पर करेंगे तो minus e की power minus x minus 10 बारा जाएगा minus e की power minus x upon 1 plus e की power minus x का square नहीं है इसकोड़े नहीं है यह थाएगा नहीं है यह थाएगा यह थाएगा नहीं है log cos e की power x e की power x से करेंगे से तो differentiate with respect to x dy by dx पर्टोश का वजाएगा बने कान? cos e की power x अब cause e की पावर x का अगेंड करना पड़ेगा cause e की पावर x का करेंगे तो दाएगा sin e की पावर x minus sin अब e की पावर x का गेंड करना पड़ेगा तो dy by dx आप पर यह रहेगा इस नूम्बर इसको x मान किया तो यह आगा वरन पोना x आगे आपका फिर आपने जिसको x लेट किया था उसको अगेंड किया cause x का sin x minus sin के साथ आगे अब e की पावर x का अगेंड करेंगे mean बार के सिन दूदय है नेक्स वीदो में शैड करेंज है